हेलो एवरीवन, कसे आहात तुम्ही? तर बेटा माझं नाव आहे फरहान, मी आहे तुमचा chemistry टीचर और आज हम डिस्कस करने वाले हैं लेक्चर नंबर टू। देखो हमारा लेक्चर नंबर टू स्टार्ट हो गया है और चैप्टर चल रहा है carbon. इसके पहले हमने लेक्चर नंबर वन में carbon में ऑलरेडी समझ लिया था कि carbon का चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये आपको देने वाला है एक अलग से chemistry और उसका नाम है ऑर्गेनिक chemistry. अगर आपने carbon के बेसिक चीज़ों के बारे में नहीं पढ़ा तो ऑर्गेनिक chemistry की शुरुआत समझो आपकी नहीं हुई है। तो अगर आज आपने इस चीज़ को थोड़ा समझ लिया और इसके पहले वाले लेक्चर को देखा होगा तो ऑर्गेनिक chemistry आपकी थोड़ी अच्छी हो जाएगी। अब ऑर्गेनिक chemistry कहाँ मिलेगी आपको? डायरेक्टली इलेवेंथ स्टैंडर्ड में मिलेगी, लेकिन शुरुआत तो अभी से हो चुकी है, ठीक है। तो हम ऑलरेडी एक लेक्चर खत्म कर चुके हैं, एक पार्ट खत्म कर चुके हैं। उसमें हमने क्या-क्या देखा था, क्या-क्या पढ़ा था, एक बार उसको जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। देखो ये हमारा लास्ट लेक्चर था। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किए थे ये पॉइंट्स। एक तो हमने देखा था कि carbon ही क्या होता है, carbon होता ही क्या है और ऐसा क्या है carbon की, carbon की वजह से एक नई chemistry की ब्रांच ही खुल गई जिसको ऑर्गेनिक chemistry कहते हैं, जो आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ने के लिए मिलेगी, है ना। शुरुआत लेकिन अभी से हो गई। यहाँ पे आपको एक चैप्टर मिलेगा, आपको टेंथ में एक चैप्टर मिलेगा और इलेवेंथ में तो फुल फ्लेज chemistry आपको मिलेगी, ठीक है। तो हमने carbon के बारे में पढ़ा था, अक्यूरेंस ऑफ carbon मतलब carbon का एग्जिस्टेंस कहाँ कहाँ पर है इसके बारे में हमने पढ़ा था। फिर प्रॉपर्टीज ऑफ carbon वो हमने देखी थी, एंड डायमंड और ग्रेफाइट। अभी डायमंड और ग्रेफाइट क्या है, इसके एलोट्रोप्स हैं। एलोट्रोप्स क्या होता है, एलोट्रोप्स वो होते हैं किसी एलिमेंट के अगर एक से ज्यादा टाइप्स हो जिसमें हम क्या कहते हैं उसके केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होनी चाहिए, फिजिकल अगर चेंज हो जाती है तो चल जाएगा, है ना। फिजिकल चेंज होगी चल जाएगा, मतलब फिजिकल अगर चेंज होगी तो उसी को हम क्या कहेंगे, एलोट्रोप्स कहेंगे। तो यहाँ पे डायमंड की जो प्रॉपर्टी होती है केमिकल प्रॉपर्टी carbon से मैच करती है, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी बिल्कुल भी मैच नहीं करती, अलग हो जाती है। यहाँ पर आप ग्रेफाइट देखेंगे तो ग्रेफाइट की केमिकल प्रॉपर्टी, अ, carbon से मैच करती है, लेकिन इस, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी जो है वो डिफरेंट हो जाती है, जिसको, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं एलोट्रोपी, ठीक है। तो ये बेसिकली एलोट्रोप्स हैं ऑफ carbon. लेकिन आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं फ्लोरीन। अब उसी की एक, अ, कड़ी से, है ना, उसी पहले वाली जो हमने दो टॉपिक पढ़े, डाय-, अ, carbon के दो, तीन एलोट्रोप्स होते हैं, एक होता है हमारा डायमंड, दूसरा ग्रेफाइट और तीसरा होता है फ्लोरीन। तो उसी को कंटिन्यूएशन में रखते हुए आज हम फ्लोरीन के बारे में बात करेंगे और उसके बाद फिर नॉन क्रिस्टलाइन और एमॉर्फस फॉर्म की बात करेंगे। अब ये नॉन क्रिस्टलाइन एमॉर्फस फॉर्म क्या होते हैं, देखो डायमंड, ग्रेफाइट और फ्लोरीन जो होता है वो कैसे होता है, क्रिस्टल फॉर्म में होता है, क्रिस्टलाइन फॉर्म में होता है, यानी क्रिस्टल के स्ट्रक्चर होता है उसके प्रॉपर। लेकिन यहां पर आप देखोगे तो ये नॉन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है या इसको आप कह सकते हैं एमॉर्फस फॉर्म है। तो नॉन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर मतलब उनकी कोई प्रॉपर क्रिस्टल नहीं है, प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है। इसीलिए इस, इस कैटेगरी के अंदर फिर हम आगे Coal पढ़ेंगे, Coke पढ़ेंगे, है ना, वो सारी चीजें इसके अंदर आ जाएंगी। उसके बाद हम देखेंगे हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन्स का नाम आपने सुना होगा, नहीं सुना आज अगर आप पहली बार सुन रहे हैं तो आज हम बेसिक चीजें समझेंगे कि what are hydrocarbons. उसके अलावा अगर आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में जाओगे तो chemistry में आपको हाइड्रोकार्बन नाम से एक अलग से चैप्टर ही आने वाला है ग्यारहवीं में, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे सॉल्युबिलिटी ऑफ carbon, की carbon कहाँ कहाँ डिसॉल्व हो जाता है। अब ये सारे जो टॉपिक्स हैं chemistry से रिलेटेड है, हार्डकोर chemistry है, ठीक है, लेकिन हम बहुत ईजी तरीके से जाने वाले हैं, बहुत सिंपल तरीके से जाने वाले हैं, जिससे आपको चीज़ें आराम से समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं एकदम शुरुआत से।
तो हमारा सबसे पहला जो आज का टॉपिक है वो है फ्लोरीन, लेकिन ये कंटिन्यूशन में है हमारे एलोट्रोप्स के। तो तीन एलोट्रोप्स होते थे, होते हैं डायमंड, ग्रेफाइट और तीसरा है फ्लोरीन। अब फ्लोरीन का नाम जो पड़ा बच्चों, ये फ्लोरीन जो नाम है ये एक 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 पर्सनालिटी है जिनका नाम है रिचर्ड, ठीक है, उनका नाम है रिचर्ड बकमिंस्टर फुलर, ये नाम है उनका, ठीक है। मैं आपको बताता हूं इनके बारे में, बकमिंस्टर फुलर। अब ये जो ये जो हमारे बड़े अच्छे से पर्सनालिटी है, इनके बारे में बताता हूँ। ये एक्चुअली स्ट्रक्चर डिज़ाइन करते थे, ठीक है। इन्होंने एक स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया था जिसको हम जियोडेसिक डिज़ाइन भी कहते हैं। अगर आप देखो वो डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखते हैं। अगर आप इस डिज़ाइन को ध्यान से देखो तो इन डिज़ाइन को इन डिज़ाइन को, इन स्ट्रक्चर को बनाने वाले जो थे वो कौन थे? वो थे हमारे रिच रिचर्ड बकमिंस्टर फुलर। अब इन्हीं के नाम पे हमने क्या किया, रिचर्ड तो हमने हटा दिया, बकमिंस्टर फुलर को फ्लोरीन कर दिया। तो बकमिंस्टर फ्लोरीन इसका नाम हमने दे दिया, क्योंकि इनका बकमिंस्टर फ्लोरीन इसलिए दिया क्योंकि रिचर्ड बकमिंस्टर फुलर ने जो डिज़ाइन बनाया था वो डिज़ाइन और इसका डिज़ाइन लगभग मैच करता था। तो हमने सोचा ठीक है, तो हम बकमिंस्टर फुलर के नाम पे ही इसका नाम रख देते हैं और इसका नाम रखा गया बकमिंस्टर फुलरीन, ठीक है। तो ये है कहानी की शुरुआत, इसका नामकरण हो चुका है, ठीक है। तो नामकरण होने के बाद अब हम बात कर रहे हैं कि ये बनता कैसे है, दिखता कैसे है, ठीक है। ये बहुत ही कम अवेलेबल होते हैं, जैसे आपको ग्रेफाइट आराम से देखने के लिए मिल जाता है मार्केट में, डायमंड देखने के लिए मिल जाता है। डायमंड आपको पता है आराम से ज्वेलरी शॉप में आपको दिख जाता है, ग्रेफाइट तो आपके पास खुद होगा पेंसिल में, है ना। लेकिन ये चीज़ आपको देखने के लिए बहुत कम मिलेगी क्योंकि ये अवेलेबल ही कम है, ठीक है। अब आपने देखा होगा कि इसको हम सी सिक्सटी के नाम से भी जानते हैं ऐसे, ठीक है। अब ये सी सिक्सटी का मतलब क्या है? सी सिक्सटी का मतलब ये है कि carbon का ये जो मॉलिक्यूल है इसके अंदर साठ सिक्सटी carbon के मॉलिक्यूल, या तो हम कह सकते हैं सिक्सटी एटम्स हैं, carbon के सिक्सटी एटम्स इसमें है। लेकिन क्या सिर्फ सिक्सटी ही होते हैं? नहीं, सिक्सटी के अलावा अगर आप देखें तो इसमें और भी ज़्यादा अपने को देखने के लिए मिल सकता है। मतलब कई बार ऐसा भी होता है कि आप सिक्सटी के अलावा इसमें सेवेंटी है ना, और या सेवेंटी सिक्स, एटी टू, eighty six ऐसा भी आपने को हमको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि आपको एटी टू, एटी सिक्स, ठीक है, ये सब भी आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब ये जो चीज़ें हम देख रहे हैं ये क्या है, ये बेसिकली आपको बताता है ये carbon का एक मॉलिक्यूल है। जैसे हमने carbon के बारे में पढ़ा था, ग्रेफाइट के बारे में पढ़ा था, ठीक है, ग्रेफाइट के बारे में पढ़ा था, डायमंड के बारे में पढ़ा था, इसी तरीके से ये है। तो ये 60 हो सकता है, 82 हो सकता है, 86 हो सकता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतना ही होगा, इसकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये 76, 70 वहां पर भी जा सकता है, ठीक है। carbon का 70, 76 वहां पर भी आपको आप ये देखने के लिए आपको मिल सकता है। लेकिन हम इसके बारे में आज बहुत डिटेल में बात तो नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अवेलेबल भी नहीं है, इसकी इंफॉर्मेशन बहुत लिमिटेड अवेलेबल है। तो जो जो अवेलेबल है वो हम डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया फ्लोरीन, और इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है कि एक carbon, ठीक है, carbon का जो एटम है आप देखो यहाँ पर, तो ये एक कनेक्टेड है तीन के साथ, देखो यहाँ पर वन यहाँ पर टू और ये हो गया थ्री, है ना। तो कुछ इस तरह से ये कनेक्टेड होता है और पूरा का पूरा एक फुटबॉल जैसी होती है ना, उस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिलेगा। इसको कहते हैं फ्लोरीन। यह है बकमिंस्टर फ्लोरीन। इसके बारे में थोड़ी सी और बात करते हैं और चलते हैं इसके प्रॉपर्टीज और यूजेस के बारे में बात करने। तो यहाँ पर यो जो हमें एग्जाम्पल्स दिए गए हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो प्रॉपर्टीज में कहा गया कि molecules of fluorines are found in the form of bucky balls, ठीक है, एंड बकी ट्यूब्स। तो अगर आप इसको देखो तो ये बकी बॉल्स वाला ही स्ट्रक्चर था जिसको मैंने आपको बताया। ये एक तरह से बॉल जैसा शेप में नहीं दिख रहा है, गोल गोल बॉल जैसा शेप है ना, तो इसको ही हम कहते हैं बकी बॉल का शेप, ठीक है। और उसके बाद यहां पर लिखा है they there are thirty to nine hundred, तीस से लेके नौ सौ तक के carbon एटम्स हो सकते हैं वन मॉलिक्यूल में। अभी हमने जो देखा था वो एक मॉलिक्यूल था, उसके अंदर कितने एटम थे, सेवेंटी, सिक्सटी, एटी टू ऐसा हो सकता है ना। ये देखो, ये जो आपने देखा अभी, ये तो carbon का सी सिक्सटी हो गया है ना ये वाला, लेकिन इसके अलावा इसमें एटी टू हो सकते हैं, एटी सिक्स हो सकते हैं, सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स हो सकते हैं, लेकिन यही रेंज नहीं है। मैंने आपको कहा था कि इसकी रेंज बड़ी सी लंबी सी चौड़ी सी है। अब वो रेंज क्या है, वो रेंज है कि थर्टी से लेके carbon के तीस एटम से लेके नौ सौ एटम तक हो सकते हैं एक मॉलिक्यूल में, ठीक है। तो काफी बड़ी रेंज है इसकी फ्लोरीन की। उसके बाद fluorines are soluble in organic solvent such as carbon disulphide and chlorobenzene. तो फ्लोरीन्स जो होते हैं ये डिसॉल्व हो सकते हैं, लेकिन कहां पर, ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स वो होते हैं जैसे कि जो ऑर्गेनिक, अ, कंपाउंड से बने हो। जैसे एग्जांपल के लिए कार्बन डाइसल्फाइड। अब जो चीज़ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं जनरली उसमें carbon होता है। ऑर्गेनिक अगर कंपाउंड आप देखोगे, अगर जब आप आगे थोड़ा सा और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में बात करेंगे तो आपको दिखेगा कि उसमें carbon जरूरी, मतलब आपको हर जगह carbon मिल ही जाएगा। तो कार्बन डाइसल्फाइड और क्लोरोबेंजीन, ठीक है, ये जो दो चीजें हैं, इन दोनों चीजों में आप देखोगे तो इसमें भी carbon होता है, इसमें भी carbon होता है। तो ये एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड भी कह सकते हैं आप, उसमें ये डिसॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। इनऑर्गेनिक में नहीं होते लेकिन ऑर्गेनिक में हो जाते हैं। अब बात करते हैं यूजेस की। तो यूज क्या है इनके, fluorines are used in insulator, ठीक है। इंसुलेटर क्या होते हैं, एक तो इंसुलेटर वो होते हैं जो बेसिकली करंट को पास नहीं होने देते हैं ना, इंसुलेट करते हैं, हीट को, करंट को पास नहीं होने देते, उसे कहते हैं इंसुलेटर। ऐसे ही हमारे पास क्या है दूसरे एग्जाम्पल में कि fluorines are used as catalyst. तो बच्चों कैटलिस्ट क्या होता है, कैटलिस्ट वो होते हैं जो केमिकल रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देते हैं या तो घटा देते हैं। समझ में आया? कैटलिस्ट किसको कहते हैं, जो रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन की स्पीड, स्पीड अप कर देंगे या तो स्पीड डाउन, यानी स्पीड बढ़ा देंगे या तो स्पीड घटा देंगे, लेकिन खुद इन्वॉल्व नहीं होते उसमें, मतलब खुद पार्टिसिपेट नहीं करते, सिर्फ स्पीड बढ़ाएंगे या तो घटाएंगे, उसको बोलते हैं कैटलिस्ट। और कैटलिस्ट दो प्रकार के होते हैं जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव कैटलिस्ट और नेगेटिव कैटलिस्ट। ऐसे दो प्रकार के कैटलिस्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। पॉजिटिव कैटलिस्ट स्पीड को बढ़ा देते हैं और नेगेटिव कैटलिस्ट स्पीड को घटा देते हैं, ठीक है। तो यहां पर कैटलिस्ट दो प्रकार के हो सकते हैं। फ्लोरीन उसको, उसमें हम यूज करते हैं फ्लोरीन को as a catalyst in water purification. जब पानी का प्योरिफिकेशन होता है तो फ्लोरीन वहां पर यूज किया जाता है एज ए कैटलिस्ट, ठीक है।
At a certain temperature fluorine exhibit super conductivity. एक सर्टेन टेम्परेचर पर ये सुपर कंडक्टिव बन सकता है। सुपर कंडक्टिव वो होते हैं, जैसे आपको पता होगा कि मेटल जो होते हैं वो कंडक्टर होते हैं, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी को पास कर देते हैं ना, है ना, तो उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास हो जाता है। ऐसे ही सुपर कंडक्टर वो होते हैं जिसमें रेसिस्टेंस बहुत कम होता है, रेसिस्टेंस ना के बराबर है, बहुत कम रेसिस्टेंस है, तो वो बन जाते हैं सुपर कंडक्टर। तो फ्लोरीन हमारा क्या बन सकता है, सुपर कंडक्टर बन सकता है, लेकिन एक सर्टेन टेम्परेचर पर, ठीक है। तो ये हुई फ्लोरीन की बात। अब फ्लोरीन के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारा जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर था, जिसमें हम बात करते हैं कि क्रिस्टल के फॉर्म में जो क्रिस्टल के फॉर्म में जितने भी हमारे एलोट्रोप्स हैं वो यहाँ पे तो खत्म हो जाते हैं। अब बचे क्या है, नॉन क्रिस्टल वाले। मतलब यहाँ पे क्रिस्टल फॉर्म में तो अब ये देखने के लिए मिलेंगे नहीं, इनका कोई प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं होगा। अब तक हमने जितने भी एमॉर्फ, जितने भी हमने स्ट्रक्चर देखे हैं, ठीक है, वो कैसे थे, वो वो थे हमारे क्रिस्टलाइन वाले, ठीक है। ये एमॉर्फस है, है ना, नॉन क्रिस्टलाइन है। वो हमने जो देखे थे वो कैसे क्रिस्टलाइन के, उनका प्रॉपर स्ट्रक्चर था, जैसे डायमंड का प्रॉपर स्ट्रक्चर था, ग्रेफाइट का प्रॉपर स्ट्रक्चर था, वैसे ही फ्लोरीन का भी स्ट्रक्चर था, है ना। लेकिन इनका कोई स्ट्रक्चर नहीं होगा। ये कैसे है, ये नॉन क्रिस्टलाइन है, एमॉर्फस फॉर्म में, कोई इनकी प्रॉपर शेप नहीं होगी। तो इसके एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हमारे पास तीन एग्जाम्पल देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला एग्जाम्पल हमारे पास है यहाँ पर कोल, ठीक है। तो कोल एक बेस्ट एग्जाम्पल है। उसके बाद Charcoal और उसके बाद Coke. ये तीन चीजें हैं जो हमारे नॉन क्रिस्टलाइन फॉर्म में मिल देखने के लिए मिलते हैं। अब ये भी क्या है, ये भी carbon का टाइप्स ही है, ये भी carbon के टाइप है, लेकिन कैसे ये नॉन क्रिस्टलाइन वाले हैं। क्रिस्टलाइन वाले कौन से थे, वो तीन, डायमंड, ग्रेफाइट और फ्लोरीन, ठीक है। अब नॉन क्रिस्टलाइन में कोल, Charcoal और Coke की बात करते हैं तो कोल में हम कैटेगराइज कर सकते हैं। कोल के अंदर भी काफी सारी कैटेगरी है, जैसे कि पीट है, लिग्नाइट है, बिटुमिनस कोल है और एंथ्रासाइट है। लेकिन ऐसा पढ़ के छोड़ देंगे तो समझ में तो नहीं आएगा, इसको थोड़ा डिटेल में जाएंगे। कोल के अंदर अगर पीट है तो पीट क्या होता है, लिग्नाइट है तो लिग्नाइट कैसे काम करता है, वो सारी चीजें हम देखेंगे और इसको यहाँ देखते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आपके पास जो बुक होगी, टेक्स्ट बुक होगी, वहां पे आपने ऑलरेडी इसको देखा होगा, ये फोटोज आप देख सकते हैं ना। फोटो में आपको दिख रहा है पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट। अगर आप इसको ध्यान से देखो तो आपको एक चीज समझ में आएगी कि यहां पर ये जो कलर है, ठीक है, जैसे जैसे नीचे जा रहा है वैसे वैसे डार्क होता जा रहा है। ऊपर आप देखो ब्राउन है, फिर ये थोड़ा सा ब्लैक की तरफ गया, ये थोड़ा एकदम ब्लैक हो जाएगा और ये डार्क ब्लैक हो जाएगा। तो आप देखो ये ऊपर से जैसे नीचे की तरफ जा रहा है, कैसे होता जा रहा है, डार्क ब्लैक होता जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है इसको भी हम समझेंगे। तो सबसे पहले पीट की बात करते हैं। पीट क्या होता है? पीट अगेन मैंने बोला ना कोल का एक टाइप है, तो कोल का एक टाइप तो है, लेकिन है क्या? तो कोल स्टार्टिंग स्टेज, जब सबसे पहले कोल बन रहा होता तो सबसे पहली स्टेज ये है पीट, ठीक है। पीट में क्या होता है, बहुत high proportion of water and less than 60% of carbon होता है। इसमें carbon का परसेंटेज बहुत कम होता है, carbon का परसेंटेज बहुत कम, पानी ज्यादा है, ठीक है। तो जब ये जलाओगे आप, अगर आप इसको, जैसे कोल को तो हम यूज किस लिए करते हैं, एज अ फ्यूल यूज करते हैं, लेकिन जब आप इसको जलाओगे तो इसमें क्या है, इसमें पानी का प्रोपोर्शन बहुत ज्यादा है, लेस देन 60% carbon है, तो बहुत ही कम जल पाएगा या इससे बहुत कम हीट जनरेट हो पाएगी क्योंकि इसमें carbon ही नहीं है।
carbon ही तो है जो अपने को क्या देता है, हीट देता है। आपको याद होगा हमने एग्जाम्पल लिखा था, या आगे आ, हम डिस्कस भी करेंगे कि ये एक रिएक्शन होता है, हमेशा हमेशा हम डिस्कस करते हैं, ठीक है, ये वाला। तो इसमें अगर आप देखो तो हम क्या लिखते हैं, हम इसमें लिखते हैं कि हमने carbon को रिएक्ट करवाया ऑक्सीजन के साथ, मतलब carbon जलने लगा। carbon क्या था बेसिकली यहाँ पर, carbon तो यहाँ पर Coal ही था, इस जगह पे carbon क्या था, Coal था। अब इस Coal को जब हम जला रहे हैं, यानी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके Coal को जलाते हैं, तो क्या मिलती है, carbon dioxide गैस रिलीज होती है और साथ में मिलती है हीट। लेकिन ये हीट कब मिलती है, जब ये Coal जलेगा। अब Coal के अंदर carbon ही नहीं है, बेसिकली जो Coal है इसके अंदर carbon परसेंटेज बहुत ही कम है। अगर लेस देन सिक्सटी परसेंट है तो ये जलने जलेगा, लेकिन जलने के बाद क्या होगा, बहुत ज़्यादा धुआं होगा और हीट नहीं मिलेगी आपको। तो हमारा पर्पस क्या होता है इसको जलाने का, बेसिकली हीट मिलनी चाहिए, और वही नहीं मिलेगी तो फायदा क्या। तो ये पीट जो है बहुत लो क्वालिटी का Coal आप कह सकते हैं, जिसके अंदर carbon परसेंटेज बहुत ही कम होता है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट देखें तो हमें मिलता है लिग्नाइट। लिग्नाइट भी क्या है, again it's a type of coal only, तो Coal का एक टाइप है, लेकिन क्या है यहाँ पर, it contains sixty to seventy percent of carbon. अब देखो पहला वाला आप जो देख रहे थे लेस देन सिक्सटी परसेंट था ये, ठीक है, it was less than sixty percent, इसमें carbon का परसेंटेज लेस देन सिक्सटी था, यहां पर एटलीस्ट सिक्सटी से सेवेंटी के रेंज के बीच में आ जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, सिक्सटी टू सेवेंटी के रेंज के बीच में इसमें carbon होता है, ठीक है। तो lignite is the second step of the formation of the coal. जब Coal बन रहा होता है तो उसका सेकंड स्टेज ये आता है, ठीक है। सेकंड स्टेज में आप देख सकते हैं कि carbon परसेंटेज बढ़ गया। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इसके ऊपर प्रेशराइज प्रेशर टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इसमें carbon परसेंटेज भी बढ़ जाता है। उसके बाद जो थर्ड आ रहा है, थर्ड आप देखो वो है बिट्यूमिनस Coal. अब जो बिट्यूमिनस Coal है ये काफ़ी अच्छा Coal समझा जाता है क्योंकि इसके अंदर 70 टू 90 परसेंट carbon होता है। देखो फिर से मैं आपको बता देता हूं कि हम जब कोयले को जलाते हैं तो हमें उससे क्या चाहिए होती है, हीट चाहिए होती है। और हीट कब मिलेगी, जब carbon परसेंटेज ज़्यादा होगा। अगर carbon जलेगा तभी क्या आपको हीट मिलेगी, अब carbon ही नहीं होगा उसके अंदर तो फिर उसको आपको वो प्रॉपर आपको हीट दे नहीं पाएगा। तो यहां पे हम देख रहे हैं कि इसके अंदर होता है seventy to ninety percent of carbon. अब जिसमें ज्यादा carbon वो ज्यादा अच्छा Coal समझा जाएगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट हम देखते हैं तो हमारे पास है एंथ्रासाइट, ठीक है। ये देखो ये है हमारे पास एंथ्रासाइट। अब एंथ्रासाइट क्या होता है, एंथ्रासाइट भी अगेन फिर से मैं वही बोल रहा हूं कि Coal का टाइप है, लेकिन यहां पर आप देखें it contains about 95% of carbon, 95% carbon है। अब इस Coal को अगर मैं यूज करूं तो मुझे मैक्सिमम हीट मिलेगी। तो अगर मुझे एनर्जी चाहिए मैक्सिमम तो कहां कौन सा मुझे Coal यूज करना चाहिए, एंथ्रासाइट। सबसे महंगा कौन सा होगा, ऑब्वियसली जिसके अंदर ज्यादा हाई, जिसके अंदर ज्यादा carbon होगा तो ज्यादा एनर्जी देगा, ज्यादा हीट देगा। बाकी का आप कंपेयर करो तो बाकी में आप देख सकते हो इसमें लेस देन सिक्सटी परसेंट, ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट है, ये सेवेंटी टू नाइन्टी है, और ये नाइन्टी से भी ऊपर गया, नाइन्टी फाइव परसेंट इसके अंदर carbon होता है। इसलिए आप स्ट्रक्चर के साथ साथ अगर कलर पे भी फोकस करो तो आपको पता चलेगा जो ज्यादा carbon वाला है वो ज्यादा डार्क है, carbon परसेंटेज जिसमें ज्यादा है वो डार्क ज्यादा है। जैसे carbon परसेंटेज कम होता जा रहा है तो डार्कनेस भी कम है, मतलब ब्लैक नहीं दिख रहा है वो। अब ये देखो ये कुछ ब्राउन दिख रहा है, ये देखो ये और भी थोड़ा सा कम कलर में है, मतलब ब्लैक ब्लैकिश नहीं दिख रहा, थोड़ा ब्राउन में चला गया है ना। तो इस जिसके अंदर ज्यादा carbon वो ज्यादा ब्लैक दिखेगा आपको। तो ये हो गए हमारे कुछ कोल के टाइप्स। उसके बाद हम बात करते हैं Charcoal की। अब Charcoal क्या होता है? अगेन Charcoal भी एक तरह का कोल ही है। क्या काम करते हैं, उस कैसे बनता है वो? So the charcoal that is made from the animals, कहाँ से बन रहा है ये? Animals is made from their bones and horns. तो जो जानवरों के हॉर्न्स मतलब सींग है ना, सींग होते हैं, ऐसे जैसे जानवरों के सींग होते हैं और हॉर्न्स, ठीक है, बोन्स एंड हॉर्न्स मतलब हड्डियां और हॉर्न्स मतलब सींग, ठीक है। तो बोन्स एंड हॉर्न्स से बने हुए बनता है ये क्या? Charcoal. तो Charcoal बेसिकली कहाँ से हमें मिल, देखने के लिए मिल रहा है? Charcoal अगर एनिमल से मिल रहा है तो that is from the bones and horns. तो बेसिकली हम इसको ऐसे समझ लेते हैं कि Charcoal अगर एनिमल से मिला तो वो कहाँ से बना होगा? उनकी बोन से या तो हॉर्न से। और अगर Charcoal बनता है प्लांट से, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एनिमल से ही बनता है, अगर Charcoal बना प्लांट से तो वो कहाँ से बनेगा? It is form by the combustion of wood in insufficient supply of air, मतलब लकड़ी को कम ऑक्सीजन में जलाओ, कम एयर में जलाओ, कम एयर दो उसको जलने के लिए, तो क्या होगा, वो कोयला बना देगी बेसिकली, उसको हम Charcoal कहते हैं। तो दो तरीके से बन रहा है, फिर से मैं एक बार बता देता हूं कि Charcoal हमें दो तरह से देखने के लिए मिलता है। एक तो एनिमल से बना अगर होगा तो it will be from the bones and horns, मतलब उनकी हड्डियों से और उनके सींग से होगा। और प्लांट से अगर बना होगा तो कैसे बना होगा? कंबशन ऑफ वुड, लकड़ी को जलाना पड़ेगा in insufficient supply of air, मतलब एयर की सप्लाई कम रखनी है और लकड़ी को जलाना है, तो लकड़ी का कोयला बन जाएगा बेसिकली, ठीक है। तो उसको हम कहेंगे Charcoal. तो Charcoal कोल बेसिकली है ना एक ही कैटेगरी की चीज है। अब हम समझते हैं कि उनके यूजेस क्या है। अब देखो कोल के यूजेस सबको पता है, बारबेक्यू सबको पसंद है, है ना, हम लोग जाते हैं अलग अलग तरह के मोमोज मोमोज ये सब खाते हैं, है ना, बारबेक्यू वाले। तो बारबेक्यू, बारबेक्यू में बेसिकली क्या होता है, वहां पर कोल यूज किया जाता है। तो coal is use as a fuel in factories and homes. हमारे घर में अगर हम बारबेक्यू करें, हमारे घर में अगर हम नॉर्मल भी अगर हम खाना बनाएं तो हम क्या कर सकते हैं, कोल को यूज करके उसका एक आराम से चूल्हा जैसा बना के उसको उसमें खाना पका सकते हैं। तो वो क्या हो जाएगा, वो घर में यूज हो जाता है। इंडस्ट्री में कहाँ पे यूज होता है? देखो इंडस्ट्री में आपको पता है जो इलेक्ट्रिसिटी हम हमारे घर पे आती है तो वो इलेक्ट्रिसिटी कैसे बनती है, तो उसका होता है एक थर्मल पावर प्लांट। अब थर्मल पावर प्लांट में होता यह है कि वहां पर एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट ऐसा है कि हम वहां पे हमें स्टीम बनानी है। अब स्टीम बनाने के लिए हम क्या यूज़ करें, तो स्टीम बनाने के लिए हम कोयला लाते हैं और कोयले को यूज़ करके पानी को गर्म करते हैं, जिससे कि क्या होता है, पानी का स्टीम बनता है। और वो स्टीम को ड्राई करके हम क्या करते हैं, हम बेसिकली टरबाइन घुमाते हैं। अब टरबाइन घूमेगा तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा तो मैं आपको एक ओवरव्यू बता रहा हूं कि किस तरह से। तो अब वो टरबाइन घूमती है, इलेक्ट्रिसिटी वहां से जनरेट होती है, कैसे होती है इन डिटेल में हम समझेंगे बाद में। बट यहाँ पर मेन पर्पस क्या है कोल का, उस पानी को गर्म करना जिससे हम स्टीम बना रहे हैं। तो बहुत सारा कोल यूज किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ पानी गर्म करके स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए। तो फैक्ट्रीज में यूज किया जाता है। बहुत सारे फर्नेस जो होते हैं, फर्नेस का मतलब भट्टी, बड़ी सी भट्टी होती है। उस भट्टी में आपने देखा होगा कई बार है ना, बहुत सारे जो ट्रेडिशनल टाइप के अवन होते हैं जिसमें पिज्ज़ा विज़्ज़ा पकाते हैं, आपने देखा होगा, ऐसे गोल से होते हैं डोम शेप में, कुछ इस तरह से दिखते हैं वो, ठीक है, ऐसे। तो वहाँ पे क्या होता है, अंदर ऐसे कोल, कोयला लगा के जलाते रहते हैं वो बहुत सारा, और यहाँ पे एक जगह होती है जहाँ पे हम अपना पिज्ज़ा प्लेस कर सकते हैं, तो वो आसपास की हीट से हमारा पिज्ज़ा पक जाता है, ठीक है, तो वो भी अवन में यूज़ किया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे फर्नेस हैं, बहुत सारे अवन हैं जहाँ पे हम कोल यूज़ करते हैं। तो कहाँ कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम फिर से एक बार, फैक्ट्रीज में और होम्स में। तो फैक्ट्री में कहाँ पे हो, होगा, मैंने आपको बताया थर्मल पावर प्लांट में हो सकता है, बहुत सारे होटल्स में अवन में अवन बनाते हैं उसमें होता है, घर में हमारे अवन होगा तो उसमें होता है, ठीक है। उसके अलावा coal is used to obtain coke, coal gas and coal tar. तो कोल से हमें क्या क्या मिल रहा है, कोल से हमें बड़ी सारी चीजें मिल रही हैं। एक तो Coke मिलेगा, Coke क्या होता है इसके बारे में हम इसके बाद पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट स्लाइड में। Coal gas, again coal gas भी एक तरह की गैस ही है, जैसे हमारे घर पे फ्यूल के लिए एलपीजी हम यूज करते हैं, ऐसे ही कोल गैस भी यूज किया जाता है एज ए फ्यूल। और कोल तार के भी बहुत सारे यूजेस हैं, इसको हम यूज करते हैं डाई में, डाई जो बनती है ना डाई, बहुत लोग उसे डाई से मतलब कलर करने के लिए, और भी डाई की बहुत सारे कपड़ों पे भी डाई होती है, बालों में भी डाई होती है, बहुत सारे टाइप की डाई होती है। तो डाई बनाने के लिए कोल तार यूज़ करते हैं। उसके अलावा हम इसको परफ्यूम्स बनाने में भी यूज़ करते हैं, रोड्स में आपने देखा होगा वहाँ पर भी इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये कोल तार के यूजेस हैं। कोल गैस अगेन फ्यूल के जैसे यूज़ होती है, है ना। और Coke के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। So coal is use in the thermal power plant. देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि कोल कहाँ पे यूज हो रहा है, thermal power plants for generation of electricity. तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए थर्मल पावर प्लांट में यूज किया जा रहा है, ठीक है। तो थर्मल पावर प्लांट में कैसे काम करता है अभी जैसे मैंने आपको बताया, तो वहां से जो भी आज के टाइम पे सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी अगर आपको मिलती है तो वो थर्मल पावर प्लांट से मिलती है। और अगर आप सोचो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी थर्मल पावर प्लांट से मिलती हो तो वहाँ पे कितना कोल यूज़ होता होगा। तो कितना सारा कोल यूज़ करने के लिए हमें प्लांट्स और ये सारी चीज़ों को निकालना पड़ रहा है। तो एक टाइम पे कोल ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि वो तो लिमिटेड रिसोर्स है, है ना। ज़रूरी तो है नहीं कि हमेशा वो आता ही रहेगा आता रहेगा, क्योंकि एक टाइम पे वो ख़त्म हो जाएगा तो कोल ख़त्म, कोल ख़त्म तो फिर आप इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन कैसे करोगे। तो अल्टरनेट ढूंढना बहुत ज़रूरी है, है ना। जैसे सोलार, सोलार को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, उसको कॉमन करना, मतलब हम अभी समझते हैं सोलार किसी घर पे है, सोलार पैनल तो बड़ा हमें लगता है अरे ये क्या है, लेकिन वो बहुत कॉमन हो जाना चाहिए अब तक। क्यों? क्योंकि अगर आप उसको कॉमन कर लोगे तो हमें इस वाली जो एनर्जी जो हमें कोल से मिल रही है एनर्जी ना, कोल से आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हो, फिर वो क्या होगा, वो थोड़ी हम उस पर कम डिपेंडेंट होंगे। अब उस पर कम डिपेंडेंट होंगे तो कोल पे कम लोड आएगा, हमारे पास एनर्जी के रिसोर्सेज बढ़ जाएंगे, हम विंड मिल से कुछ इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं, कुछ टाइडल से बना सकते हैं। हमारे पास समंदर है, है ना, इतना सारा बड़ा, महाराष्ट्र से लेके पूरा बंगाल तक पूरा क्या है समंदर हमारे पास है, तो टाइडल एनर्जी को हम यूज़ कर सकते हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं। उसके अलावा विंड से, विंड मिल से इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं। और हमारे पास क्या है, सोलार तो है ही, तो हम सूरज से भी इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं। तो हमें अल्टरनेट ढूंढने चाहिए इलेक्ट्रिसिटी के, वरना क्या होगा, एक टाइम पे कोल खत्म हो जाएगा, ये सिस्टम ही बंद हो जाएगा, कोल खत्म, थर्मल पावर प्लांट ही बंद पड़ जाएगा। So we should always think about some alternatives जो हमारे लिए लाइफ लॉन्ग सस्टेनेबल हो, ठीक है।
क्योंकि सूरज कभी ख़त्म नहीं होने वाला ना, तो जब तक सूरज है तब तक हम हैं, और सूरज जब नहीं रहेगा तो हम भी नहीं रहेंगे बेसिकली, है ना। तो सूरज है तब तक हम उसको इलेक्ट्रिसिटी को, उससे बनने वाली इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा सोचना चाहिए, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Coke की, है ना, जिसके बारे में हमने अभी इससे पहले बात की थी कि नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे ना, ये वही नेक्स्ट स्लाइड है। तो Coke क्या होता है? The pure coal that remains when coal gas has been taken away. तो कोल, कोल में से जब कोल से कोल गैस निकल जाती है बाहर तो क्या बचता है? Coke बचता है, ठीक है। तो अगेन ये भी क्या है हमारा एक अगेन carbon का एक टाइप ही हो जाएगा, इसकी, इससे बनी Coke. अब Coke की क्या यूजेस है? It is use as domestic fuel. Coke से बेसिकली एक अच्छा फ्यूल है, कोल से अच्छा फ्यूल Coke होता है। Coke is used as a reducing agent. Reducing agent वो होते हैं जो रिड्यूस करने में किसी भी चीज को हेल्प करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको एक ड्राई, ड्राइंग एजेंट बोलते हैं ना, ड्राइंग एजेंट। अब ड्राइंग एजेंट का मतलब होता है जो ड्राई करने में हेल्प करे। फॉर एग्जाम्पल जैसे एच टू एस ओ फोर एक एसिड है, आपको पता है, है ना, H two S O four. अब ये क्या होता है, इसको हम ड्राइंग एजेंट भी बोलते हैं। ये क्या करता है, कभी-कभी किसी किसी गैस के अंदर बहुत सारा मॉइस्चर होता है तो उसको खींच के सोख लेता है और ये उसको ड्राई कर देता है, तो ये ड्राइंग एजेंट। ऐसे ही किसी चीज़ को रिड्यूस करना होता है तो उसके लिए हम रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं, मतलब किसी के क्वांटिटी कम करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मैं आपको बताऊं एक एग्जाम्पल के लिए, जैसे हमारे पास मान लीजिए है C U O plus H two. अब जब यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस कॉपर का जब हम इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे, कॉपर ऑक्साइड एक ब्लैक कलर का ऑक्साइड है, जब उसके ऊपर हाइड्रोजन हम अप्लाई करते हैं या हाइड्रोजन ब्लो करते हैं तो क्या होता है, वहाँ पे कॉपर बनता है और एच टू ओ, मतलब ये कॉपर ऑक्साइड वापस से क्या बन जाता है, कॉपर बन जाता है और बनता है पानी। तो देखो अगर आप इसको देखो, अब आप ये टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ोगे, वैसे तो दसवीं क्लास में जब जाओगे तो आपको पढ़ोगे रिडॉक्स रिएक्शन आता है, वहाँ पे क्या होता है, आप इस पार्ट को देखो, ये कॉपर ऑक्साइड है, यहाँ से क्या बना बच्चों, यहाँ से बना कॉपर, बराबर है, और यहाँ से क्या बना, यहाँ से बना ये एच टू ओ, मतलब यहाँ से ऑक्सीजन निकल गया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये रिड्यूस हो गया, इसको बोलेंगे ये रिड्यूस हो गया, ठीक है, और ये जो हुआ ये ऑक्सीडाइज्ड हो गया। अब आप ऑक्सीडाइज क्या होता है वो अभी आपको मैं बता नहीं रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीडेशन कहते हैं इसको, ठीक है। टेंथ में आप पढ़ोगे ये ऑक्सीडेशन और रिडक्शन ऐसा हम कहते हैं, इसको भी मैं रिडक्शन लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसको हम कहते हैं रिडक्शन, ये इसका रिडक्शन हो गया यहाँ पर, और इसका हो जाएगा ऑक्सीडेशन, है ना, जिसमें ऑक्सीजन ऐड हो जाए उसको क्या कहेंगे, ऑक्सीडेशन। तो ये ऑक्सीडेशन और ये रिडक्शन, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, आपको याद रहेगा ऑक्सीडेशन। आप टेंथ में जब जाओगे तो आपको ये मिलेगा, बहुत डिटेल में मिलेगा। इसको हम रिडॉक्स रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीडेशन रिडक्शन साथ में होता है इसलिए इसको रिडॉक्स रिएक्शन कहेंगे। टेंथ में आपको मिलेगा, अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी मैं आपको सिर्फ बता रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है। देखो रिडक्शन किसका हुआ, इसका, लेकिन इसको कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन होके ये हो गया। लेकिन अगर मैं आपको एक सवाल पूछता हूं, यहां पे हाइड्रोजन ही नहीं होता, या हाइड्रोजन होता ही नहीं, तो क्या ये रिड्यूस हो पाता? नहीं ना, क्योंकि अगर इसका रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ हुआ है तभी तो रिडक्शन हुआ है ना, तभी तो रिड्यूस हुआ है ये। अगर मान लीजिए हाइड्रोजन ना होता तो इसका कोई रिएक्शन ही नहीं हो पाता। तो इसको रिड्यूस करने में हेल्प किसने किया? हाइड्रोजन ने। तो ये क्या हुआ? रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। जो रिड्यूस करने में हेल्प करता है वो रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। हटा दो इसको, मिटा दो। अगर आपने यहाँ पे लेक्चर देखा हो ना तो मुझे बताना, आपको समझ में आया होगा रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है। उसके बाद है coke is used in production of water gas, ठीक है। Water gas, carbon monoxide plus H two and producer of gas. यहाँ पर अब देखो तो Coke क्या है, हम अगर वाटर गैस को भी हम बनाने के लिए Coke का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो Coke बेसिकली एक टाइप का Coal ही है, लेकिन अच्छा है, जिसको हम, जिसमें बेसिकली ज़्यादा अमाउंट, ज़्यादा बेटर फॉर्म ऑफ Coal है, ठीक है, क्योंकि इसमें से ऑलरेडी Coal गैस वगैरह निकाल ली जाती है, तो उसके बाद बचता है Coke. ओके, चलो अब इसके बाद हम नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो है हमारा टॉपिक हाइड्रोकार्बन्स के ऊपर। हाइड्रोकार्बन्स क्या होता है बच्चों? हाइड्रोकार्बन जैसे दो नाम से, दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक तो हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन, और दूसरा है carbon. तो हाइड्रोजन और carbon को मिला के बना हाइड्रोकार्बन, ठीक है। यहाँ से हमने ले लिया हाइड्रो और यहाँ से हमने ले लिया carbon, तो क्या बन गया? हाइड्रोकार्बन बन गया। अब इसी हाइड्रोकार्बन के हम थोड़े से टाइप्स पढ़ेंगे कि हाइड्रोकार्बन्स क्या-क्या होते हैं। तो अब आपको इतनी बात तो समझ में आ गई होगी कि जिसके अंदर हाइड्रोजन और carbon होगा, यानी H और C, ठीक है, हाइड्रोजन और carbon जहां पे होगा उसे हम हाइड्रोकार्बन कह सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कुछ, कुछ कार, कुछ जो कंपाउंड होते हैं आपने देखा होगा, जैसे सी एच फोर, ऐसा एक कंपाउंड होता है, ठीक है। तो अब ऐसे कंपाउंड को हम क्या कहेंगे? ये हाइड्रोकार्बन है, क्योंकि किसमें carbon भी है और हाइड्रोजन भी है, तो इसे हम क्या कहेंगे? हाइड्रोकार्बन। अब उसी हाइड्रोकार्बन के बारे में थोड़ी सी डिटेल में बातें आज हम करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक फोटो देख रहा है ना, अब इस फोटो में आप ध्यान से देख सकते हैं दो तीन चीजें। जैसे कि पहली चीज आप जो देखोगे वो ये कि carbon आप सेंटर में देख पा रहे हो, ठीक है। इसको देखने से पहले ये समझो, मान लीजिए ये carbon है, carbon के लास्ट में क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर, करता जाता हूँ साथ साथ। Carbon का, carbon का एटॉमिक नंबर, carbon का एटॉमिक नंबर क्या होता है बच्चों? सिक्स, ठीक है, आपने ये चीज पढ़ी होगी। Carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? टू कॉमा फोर, बराबर है। एटॉमिक नंबर सिक्स तो electronic configuration two comma four. Last shell में कितने इलेक्ट्रॉन है? चार इलेक्ट्रॉन है। कैसे, इसको बना के मैं दिखा देता हूं। देखो अब समझ लीजिए ये हो गया हमारा एटम, एटम के ऊपर ऐसे शेल है वन, ये टू, ठीक है। तो अब इसमें क्या होगा, इसमें जाएंगे इलेक्ट्रॉन। तो पहला वाला तो ये अंदर वाला तो क्या है, न्यूक्लियस है। इसके अंदर क्या होते हैं, इसके अंदर होते हैं protons and electrons, protons plus sorry proton plus neutron. और बाहर होते हैं, बाहर क्या होते हैं हमारे, बाहर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन, क्योंकि पहले में दो आएगा और दूसरे में चार। सो एक, दो, तीन और चार।
चार, ठीक है। तो कुछ इस तरह से carbon का एटम होता है, अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर और बाहर जो शेल है उसके अंदर क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो पहले वाले में शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, दो, और बाहर वाले में चार। तो इसी तरीके से आप इस स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर जो देख पा रहे हो, यहाँ पे हमने सिर्फ लास्ट शेल को कंसिडर किया है। तो आप बोलोगे सर ये बीच वाली जो अंदर वाली है दो, इसको क्यों नहीं कंसिडर कर रहे? देखो जब भी कभी carbon किसी के साथ रिएक्ट करेगा ना तो उसको अंदर वाली शेल से कोई मतलब नहीं होता, हमेशा रिएक्शन कहाँ से होती है, इस बाहर वाली से। तो हम कभी भी, कभी भी आप किसी भी एटम का जब स्ट्रक्चर बनाओगे ये दिखाने के लिए कि वो किसी के साथ रिएक्शन कर रहा है, तब आप सिर्फ बाहर वाली शेल के बारे में कंसिडर करोगे। तो जैसे मान लीजिए ये carbon हो गया यहाँ पे, ठीक है, ये carbon है। अब carbon में हम दिखाएंगे कि carbon के लास्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन है, बस इस तरह से आपको दिखाना होता है, अंदर के दो आपको नहीं दिखाने, ठीक है। आप बोलेंगे ये शेल का क्या हुआ, कुछ हुआ नहीं है, है वो, बट हम क्योंकि उसका रिएक्शन नहीं होगा, इन ये इलेक्ट्रॉन जो है ये बॉन्ड बनाने में हेल्प नहीं करते, ये जो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन है ना ये कोई बॉन्ड बनाने में हेल्प आपको नहीं करेंगे, हेल्प कौन करेगा, ये बाहर वाले। तो हम सिर्फ बाहर वाले को शो करते हैं, है ना। ऐसी कोई भी, ऐसा जरूरी नहीं कि इसमें, अब आप जैसे सोडियम की बात कर लीजिए तो सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, ग्यारह, इलेवन। सो आता बघा तुम्ही इथे काय इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन काय असणार याच्यात, टू कॉमा टू एट वन, ठीक है। तो लास्ट शेल में कितना, एक इलेक्ट्रॉन। तो हम इसकी इलेक्ट्रॉन का स्ट्रक्चर कैसे दिखाएंगे, इसका एटम का ऐसे कि इसके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है इन the last shell. तो लास्ट शेल वाला हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट है, इसके पहले क्या हो रहा है उससे हमें कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका कोई, उसका पार्टिसिपेशन नहीं होता है ना, उसका कोई पार्टिसिपेशन ही नहीं है बॉन्ड बनाने में, या कोई को, को, कोवेलेंट बॉन्ड आगे बनेंगे ना, कोवेलेंट बॉन्ड, उसके बारे में बात करेंगे हम। तो बॉन्ड बनाने में सिर्फ लास्ट शेल का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए हम लास्ट शेल के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शो करते हैं। अब carbon के पास लास्ट शेल में कितने, चार इलेक्ट्रॉन हैं, और इसी तरीके से हमारे पास जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के पास लास्ट शेल में कितने होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन होता है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे ऐसे। तो क्या होता है, carbon कभी भी जब बॉन्ड बनाता है तो carbon इलेक्ट्रॉन को डोनेट नहीं करता, वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट नहीं करता, वो क्या करता है, वो शेयरिंग करता है। अभी तक आपने क्या देखा था, आयनिक, आयनिक या आयनिक बॉन्ड जब आप देख रहे हैं ना, आयनिक बॉन्ड जब बनते हैं, NaCl जब बनता है तो क्या होता है, Na क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है, क्योंकि Na क्या है, एक मेटल है और मेटल इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं। उसी तरीके से आपने क्लोरीन को देखा, क्लोरीन क्या है, एक नॉन मेटल है, नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं। वहां पे ये चीज चल रही थी, लेकिन carbon के साथ क्या होता है, carbon के लास्ट शेल में होते हैं चार इलेक्ट्रॉन। इन चार इलेक्ट्रॉन के साथ carbon क्या करता है, शेयरिंग कर लेता है, मतलब अपना एक इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन की बॉन्ड बना गया, इसका एक, इसका एक, इसका एक, इस तरह से क्या होता है, चार बॉन्ड बन गए। क्या बन गए, चार बॉन्ड। आप देखो ये जो है एक बॉन्ड, ये दूसरा बॉन्ड, ये तीसरा बॉन्ड और ये चौथा बॉन्ड। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार बॉन्ड बन गए, ठीक है। तो carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं लास्ट शेल में, जिससे वो चार बॉन्ड मैक्सिमम बना सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार इन्होंने सिंगल सिंगल जोड़ के बना लिए, सिंगल बॉन्ड चार बना दिए, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो वैसे यहाँ पे आपको देखने के लिए मिला। अब ये स्ट्रक्चर जो आप देख पा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे ये हाइड्रोजन, ये बेसिकली क्या है, हाइड्रोजन। अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हाइड्रोजन है, यहाँ पे एच लिख देता हूँ, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये भी हाइड्रोजन, ठीक है, और बीच में carbon है। अब carbon का एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, दोनों मिलकर एक बॉन्ड बना। यहाँ पे हाइड्रोजन carbon का एक बॉन्ड, यहाँ पे एक बॉन्ड और यहाँ पर एक बॉन्ड। यही चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बना के दिखाई है और सेम चीज़ यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है। तो सब तीनों जगह पे सेम ही चीज़ है, लेकिन आपको समझाने के लिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन अलग अलग किया गया है। तो हाइड्रोजन carbon के साथ मिलकर बेसिकली क्या बना रहा है, बॉन्ड बना रहा है, और वहाँ पर क्या हो रही है, इलेक्ट्रॉन की डोनेशन एक्सेप्टेंस नहीं हो रहा है कि मैंने डोनेट किया और किसी ने एक्सेप्ट कर लिया, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे क्या होता है, शेयरिंग होती है, मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन, तुम अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके आओ और दोनों से बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है, फिर फाइनली वो स्टेबल होते हैं, फाइनली वो स्टेबल होते हैं। वो स्टेबिलिटी कैसे आती है ये अब हम देखेंगे आगे जाके, कोवेलेंट बॉन्ड जब बनाएंगे तो आपको बताएंगे किस तरह से स्टेबिलिटी उसमें अचीव की जाती है। अब हम बात कर रहे हैं कोवेलेंट बॉन्ड पर, तो चलो कोवेलेंट बॉन्ड से पहले ही हम इसको समझ लेते हैं, अगर आ ही गया कोवेलेंट बॉन्ड तो चलो अब यहाँ पे समझ लेते हैं कि कोवेलेंट बॉन्ड काम कैसे करते हैं। देखो बच्चों, कोवेलेंट बॉन्ड होता क्या है, जैसे मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से होते हैं ना, इलेक्ट्रॉन शेयरिंग, यहाँ पे ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जहां जहां पे इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है वहां पे बेसिकली कौन सा बॉन्ड बनाएंगे हम, ये बनेगा कोवेलेंट, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है और कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। तो बॉन्ड हमारे बेसिकली कितने प्रकार के होते हैं, जैसे मैंने, जैसे आपको पता होगा, एक तो होता है आयनिक, ठीक है, आयोनिक बॉन्ड होता है, और एक होता है कोवेलेंट। फर्क क्या है दोनों में? फर्क ये है कि आयनिक में इलेक्ट्रॉन को हम डोनेट करते हैं, यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का डोनेशन होगा, है ना, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे या एक्सेप्ट करेंगे, है ना, एक्सेप्ट या तो डोनेट, ऐसा होगा, ऐसा कुछ चलता है। लेकिन कोवेलेंट में क्या होती है, कोवेलेंट में होती है शेयरिंग, किसकी, इलेक्ट्रॉन की। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन शेयर किए जाते हैं। बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर कोवेलेंट जो बॉन्ड है उनके बारे में हम थोड़ी सी और बात करेंगे। इतना आपको क्लियर है गया, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो अब शेयरिंग कैसे होती है, जैसे मान लीजिए मेरे पास हाइड्रोजन है, ठीक है, ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर एक और हाइड्रोजन है, उसके लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन। तो अब क्या करेगा, ये हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन के साथ क्या करेगा, एक बॉन्ड बना लेगा, इसको बोलते हैं एक सिंगल बॉन्ड। ये कैसा बना, सिंगल बॉन्ड ही तो बना, एक ही तो बॉन्ड बना है ना, ये सिंगल टाइप का बॉन्ड है, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर मान लीजिए तो इसका ये, ये जो बना है ये एक बॉन्ड बन के तैयार हो गया। अब इसको हम क्या कहेंगे, ये हमारा H2 का बॉन्ड हो गया, ठीक है, H2 का बॉन्ड बन गया। समझ में आ रहा है बात, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं आपसे कहूँ O2 है ना, O2, तो O2 में क्या होगा, एक ऑक्सीजन इधर, एक ऑक्सीजन इधर, ठीक है। अब दो अगर मेरे पास ऑक्सीजन है, ठीक है, अगर मेरे पास यहाँ पर ऑक्सीजन और यहाँ पे ऑक्सीजन है, अब इसके लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं आपको पता है, ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 8, मतलब क्या बना टू कॉमा सिक्स। लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, 6, तो देखो 1 2 3 4 5 एंड 6, फिर यहाँ पे देखो 1 2 3 4 5 एंड 6, ठीक है। तो अब मेरे पास 6 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, 6 इलेक्ट्रॉन यहाँ, लेकिन मुझे क्या करना है, इसको मुझे सेटिस्फाई करना। अब अगर मैं यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड बना लेता हूँ, ठीक है, जो कि मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, बन गया। <coughs> ये, ठीक है, सिंगल बॉन्ड बना। अब मुझे देखना है कि ये स्टेबल है कि नहीं। देखो बच्चों, स्टेबल क्या होता है पहले वो भी समझा देता हूं मैं आपको कि कोई भी चीज़ स्टेबल होने का मतलब क्या होती है। स्टेबल होने का मतलब होता है कि वो लोएस्ट एनर्जी में है, उसने बॉन्ड बना के वो स्टेबल हो चुकी है, अब वो और कोई फर्दर काम नहीं करना चाहती, ऑलरेडी बॉन्ड बन चुके हैं, ऑलरेडी वो स्टेबल, स्टेबल हो चुके हैं। स्टेबल होते कैसे हैं? स्टेबल होने के लिए आपको ऑक्टेट रूल या ड्यूप्लेट रूल है ना, ऑक्टेट या ड्यूप्लेट रूल फॉलो करना पड़ता है। अब ऑक्टेट या ड्यूप्लेट का मतलब ये है कि लास्ट शेल में आपके या तो आठ इलेक्ट्रॉन्स हो या तो दो इलेक्ट्रॉन, लास्ट शेल में दो या तो आठ इलेक्ट्रॉन हो तो आपका ऑक्टेट या ड्यूप्लेट रूल फॉलो होगा, और उससे क्या होगा, उससे होगा स्टेबिलिटी। अब अगर आप यहां पर देखो, हाइड्रोजन के पास लास्ट शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, ये एक, ये एक, ये। देखो जब शेयरिंग करते हैं ना तो दोनों इलेक्ट्रॉन भी कैलकुलेट करते हैं, ये भी बात याद रखना। जब शेयरिंग होती है तो इसका इलेक्ट्रॉन भी मेरा और मेरा तो मेरा ही है, इसके पास क्या होगा, इसका एक इलेक्ट्रॉन ये और ये भी इसी का हो जाएगा, तो इसके पास बेसिकली दो इलेक्ट्रॉन है ना, दोनों ये वाला इस, इसके में भी कैलकुलेट होगा और इसमें भी कैलकुलेट होगा, तो इसके पास भी दो और इसके पास भी दो, तो दोनों के पास दो दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब क्या हुआ, ड्यूप्लेट कंप्लीट। ड्यूप्लेट कंप्लीट मतलब ये स्टेबल। यहां पे आप देखो, यहां पे तो ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि दो से बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो कितने हैं, एक दो तीन चार पांच और ये छह और यहां पर छह। अब एक बॉन्ड बनने के बाद ये जो बॉन्ड बना इसके बाद क्या हो जाएगा, ये जो इलेक्ट्रॉन है आप दोनों में कैलकुलेट होंगे, तो देखो one two three four five six seven, कितने इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं यहाँ पर, सेवन। स्टेबिलिटी के लिए कितने चाहिए, आठ। यहाँ पर देखो one two three four five six seven, again यहाँ पर भी क्या है, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं। लास्ट शेल के अंदर सात इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं, हमें कितने चाहिए, आठ। अगर मैं एक बॉन्ड और बना लेता हूं कुछ ऐसे, तो अब क्या होगा, अब देखो बच्चा लोग, अब क्या होगा, अब यहां पे कुछ ऐसा हो जाएगा, one two three four five six, oh sorry, क्या होगा, one two three four five six, ये सेवन और ये एट। तो जो हमने बॉन्ड बनाया बेसिकली वो यहाँ पर भी कैलकुलेट होते हैं और वहां पर भी कैलकुलेट होंगे। तो चार तो मेरे पहले से ही है और चार से मैंने क्या बना, बना बन गया बॉन्ड, तो बॉन्ड वाले चार और ये चार कितने हो गए, आठ। यहाँ पर देखो यहाँ पे चार, एक दो तीन चार और बॉन्ड वाले चार, तो कितने हो गए, आठ। बोलो ऑक्टेट कंप्लीट, ऑक्टेट कंप्लीट तो स्टेबल हुआ कि नहीं है। इस तरह से ऑक्टेट और ड्यूप्लेट की चीजें समझते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे जो बॉन्ड बना इसको बोलते हैं हम लोग डबल, है ना। ये सिंगल बॉन्ड था और ये कैसा बना, डबल बॉन्ड बना, ठीक है। ये सिंगल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड, क्लियर है बात। तो सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड बन गया, ठीक है। तो ये था हमारा एच टू और ये हमारा ओ टू, ठीक है। अब मैं आपको एक और बना के दिखा देता हूँ, ठीक है, जिससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, जिसको हम कहेंगे एन थ्री ऐसे, सॉरी एन थ्री नहीं, एन टू होता है, एन टू, हाँ। अब एन टू में क्या होगा, देखो हमारे पास एक नाइट्रोजन यहाँ पर है और एक नाइट्रोजन यहाँ पर है। अब नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है बच्चों, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है सेवन, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, टू कॉमा फाइव, ठीक है, टू कॉमा फाइव। अब ये टू कॉमा फाइव है मतलब लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, पांच, तो एक दो तीन, चार, पाँच। यहाँ पे कितने होंगे? एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब देखो यहाँ पर ऑक्टेट कंप्लीट करना है, है ना। ऑक्टेट का रूल अभी आपको समझ में आ गया। तो इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी पांच इलेक्ट्रॉन है। मुझे क्या बनाना है? इसको ऑक्टेट। अब इसको डुप्लेट से तो पूरा हो नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है। तो क्या करेंगे, पहले एक सिंगल बॉन्ड बना के देखेंगे। अब कितने हो गए देखो, one two three four five six, छः हो गए। यहाँ पे देखो one two three four five six, नहीं छः हो रहे हैं। हमको कितने चाहिए? हमको तो एट चाहिए। ये करके देखते हैं। अब देखो one two three four five six seven, सात हो रहे हैं। यहाँ पे देखो one two three four five six seven, सात हो रहे हैं। और एक बॉन्ड बना के देखते हैं। अब देखो one two three four five six seven और एट, कितने हो गए? आठ इलेक्ट्रॉन हो गए लास्ट शेल में। यहाँ पे देखो one two three four five six seven और एट, यहाँ पर भी आठ इलेक्ट्रॉन। अब देखो आठ आठ इलेक्ट्रॉन अगर हो गए तो बोलो क्या होगा? ऑक्टेट कंप्लीट। और ऑक्टेट कंप्लीट है तो क्या होगा बोलो? स्टेबल हो जाएगा। ये क्या है? एन टू, इसको बोलेंगे ट्रिपल बॉन्ड। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम क्या बोलते हैं? Triple bond. तो मैंने आपको तीन एग्जाम्पल बताए, तीनों अलग अलग एग्जाम्पल है। पहला एग्जाम्पल जो है ये है सिंगल बॉन्ड का एग्जाम्पल, ठीक है, इसको बोलेंगे सिंगल बॉन्ड, ठीक है, ये सिंगल बॉन्ड। ये जो आप देख रहे हो नीचे वाला, ये है हमारा डबल बॉन्ड, ठीक है, डबल बॉन्ड। और ये जो है हमारा, ये है हमारा ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है बच्चा। तो तीन तरह के बॉन्ड बनते हैं जब हम इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करते हैं, एक सिंगल बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड, एक ट्रिपल बॉन्ड। और हम बॉन्ड क्यों बनाते हैं? ऑक्टेट और ड्यूप्लेट को कंप्लीट करने के लिए। और इससे क्या होगा? इससे होगी स्टेबिलिटी। मतलब कोई भी एटम जो है जब किसी के साथ इलेक्ट्रॉन को शेयर करके बॉन्ड बना लेता है तो वह स्टेबल हो जाता है, फिर और उसके साथ उसको किसी और के साथ बॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, वो आराम से स्टेबल हो चुका होता है, ठीक है। इसी तरीके से जैसे हाइड्रोजन अकेला था तो अकेला वो स्टेबल नहीं था, अब वो इसके साथ में है तो ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। स्टेबिलिटी कैसे अचीव होगी? इन रूल को फॉलो करके, ठीक है। अगर आपके पास एक सिंगल इलेक्ट्रॉन है तो आप ड्यूप्लेट में जा सकते हो, आपको दो से ज़्यादा है तो आप ऑक्टेट वाले रूल को फॉलो कर सकते हैं। कैसे करोगे? बॉन्ड बना बना के करोगे। Single bond, double bond, triple bond, जो भी बन सकता है। मैक्सिमम सिर्फ ट्रिपल बॉन्ड ही हो सकते हैं, तीन से ज़्यादा बॉन्ड नहीं बनाएंगे हम, ठीक है। तो कोवेलेंट बॉन्ड की ये कुछ चीज़ें हमने डिस्कस की। अब चलते हैं आगे और समझते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड। क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं कोवेलेंट बॉन्ड की, जरा जल्दी से देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहला जो प्रॉपर्टी है कोवेलेंट की वो है कि covalent compounds have low melting point. इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है बच्चा वो कैसा होता है? लो होता है, बड़े आराम से मेल्ट हो जाते हैं और उसके लो बॉइलिंग पॉइंट भी होते हैं। तो शॉर्ट में आप लिख सकते हैं low melting point MP and boiling point BP, ठीक है।
ये चीज हो गई। And generally they are insoluble in water, पानी में वो डिसॉल्व नहीं होते बच्चों, डिसॉल्व नहीं होने मतलब घुल नहीं जाते, मिल नहीं जाते, ठीक है। And soluble in organic solvent, तो जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट होते हैं वो उसमें डिसॉल्व हो जाते हैं, पानी में वो सॉल्व डिसॉल्व नहीं हो रहे लेकिन ऑर्गेनिक में हो जाएंगे। And they are poor conductors of heat and electricity, तो हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट के बहुत ही पुअर कंडक्टर है, मतलब उसके अंदर से हीट भी पास नहीं होती ज़्यादातर और इलेक्ट्रिसिटी भी पास नहीं होती ज़्यादातर, ठीक है। तो अगर आप देखो मैक्सिमम साइड में पुअर कंडक्टर होते हैं, पुअर कंडक्टर वो होते हैं जैसे मैंने आपको बताया है ना, वो इजीली हीट को पास नहीं करते और इजीली इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं करते। अब हम बात करने वाले हैं सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन्स क्या होता है ये बात आप जान चुके हो, कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है ये बात आप जान चुके हैं। अब हम बात कर रहे हैं सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की। तो देखो बच्चों, जब क्या carbon, मैंने आपको बताया कि हाइड्रोकार्बन में तीन बॉन्ड बनते हैं, एक तो सिंगल बॉन्ड बनेगा, ठीक है, सिंगल बॉन्ड, एक बनेगा डबल बॉन्ड, मतलब दो बॉन्ड जिसमें बन रहे होंगे वैसा वाला, जैसा भी हमने देखा ऑक्सीजन में बना, और एक होगा ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, जैसे हमने किस में देखा अभी, नाइट्रोजन में देखा, देखा ना आपने अभी। तो तीन चीज़ है, एक सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है और एक ट्रिपल बॉन्ड है। अब अभी तीनों को देखो तो इसमें हम सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड की जो बात कर रहे हैं, तो अगर सिंगल बॉन्ड बना तो उसको हम कहते हैं सैचुरेटेड, क्या बोलेंगे उसको, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। मैं यहाँ पे एच सी लिख देता हूँ, आप लोग समझ जाना। और ये जो दोनों है ना, इसको हम कहते हैं, इन दोनों को हम कहेंगे अनसैचुरेटेड, ठीक है। क्या मतलब होता है अनसैचुरेटेड का और सैचुरेटेड का, इसको जरा समझते हैं, है ना। अनसैचुरेटेड एच सी मतलब हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो बच्चों पहले समझ लेते हैं कि सैचुरेटेड का मतलब क्या होता है। बच्चों सैचुरेशन का मतलब होता है कि कोई चीज़ अपने लिमिट को पहुंच जाए तो उसको बोलते हैं वो कि सैचुरेट हो गई। मतलब ये जो कंपाउंड बनेगा सैचुरेटेड, ये और बॉन्ड नहीं बना सकता, ये सैचुरेशन लेवल को पहुंच चुका है। लेकिन अनसैचुरेटेड कैसे हैं, वो और बॉन्ड बना सकते हैं, ठीक है। मतलब वो उनका अगर अनसैचुरेटेड में हम देखते हैं तो वो क्या होता है, डबल और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। अगर हम इन्हें सिंगल में कन्वर्ट कर दें, इनको हम सिंगल में कन्वर्ट कर दें तो और बॉन्ड बन सकते हैं। लेकिन सैचुरेटेड में तो ऑलरेडी सिंगल बॉन्ड ही होता है और वही हर जगह फैला हुआ है और उससे उसके अलावा और कोई बॉन्ड बन नहीं सकता, तो वो सैचुरेशन को पहुंच गया है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपसे बताऊं तो देखो मेरे पास सी एच फोर है, ठीक है, एक carbon चार हाइड्रोजन के साथ है। अब एक carbon है, उसके पास लास्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। उसने क्या किया, उसने चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना लिया, ये कुछ इस तरह से। अब हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है अपना और carbon के पास चार है। अब जब बॉन्ड बनेगा बच्चों, ये देखो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड और ये चार बॉन्ड, ठीक है। अब ये जो चार बॉन्ड बन गए, क्या carbon इससे ज्यादा बॉन्ड बना पाएगा? carbon इससे ज्यादा बॉन्ड बना सकता है? carbon के पास चार ही इलेक्ट्रॉन है, अब ज्यादा बॉन्ड कहां से बनाएगा? बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन भी तो चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन्स तो है ही नहीं, तो बॉन्ड कहां से बनेगा? तो ये सैचुरेटेड का एग्जाम्पल है कि ये अपने सैचुरेशन को पहुंच गया, अब इससे ज्यादा बॉन्ड नहीं बन पाएगा, इससे और कुछ हो नहीं पाएगा क्योंकि ये मैक्सिमम लिमिट को पहुंच गया, इसको कहते हैं सैचुरेटेड।
और अनसैचुरेटेड में क्या होता है, जब हम किसी भी carbon, किसी भी carbon हाइड्रोकार्बन को देखते हैं, वहां पे जगह जहां पर डबल बॉन्ड होगा, specially double bond triple bond होगा, तो वो अनसैचुरेटेड कहलाता है। क्यों? क्योंकि वो डबल बॉन्ड को हम तोड़ के सिंगल में कन्वर्ट कर सकते हैं और और भी बॉन्ड बन सकते हैं, ठीक है, तो उसे हम कहेंगे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। तो बच्चों अब देखेंगे हम लोग नेक्स्ट जो है हमारा सॉल्युबिलिटी ऑफ carbon. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट आपकी बुक में दिया है, टेक्स्ट बुक में ऑलरेडी ये एक्सपेरिमेंट दिया गया है। तो इसको समझते हैं जरा, इसमें क्या पूछा गया है। तो जो हमारे टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन है वो है, पूछा गया है कि हमारे पास ऐसे तीन फ्लास्क हैं, ठीक है, ऐसे तीन फ्लास्क हम लोग लेने वाले हैं और तीन फ्लास्क में हम लोग तीन डिफरेंट डिफरेंट चीज़ लेने वाले हैं। मतलब एक में हम लोग लेंगे केरोसिन, एक में लेंगे वाटर, वाटर ऑयल, ठीक है, वाटर लेंगे, ऑयल लेंगे और केरोसिन, ठीक है, केरोसिन। तो अब ये तीन चीज़ें हम लोग यहाँ पर लेने वाले हैं, ठीक है, क्या क्या लेने वाले हैं, वाटर, ऑयल एंड केरोसिन। अब हमने क्या करना है, ये जो फ्लास्क है इस तीनों फ्लास्क के अंदर carbon का पाउडर डालना है, ठीक है, carbon पाउडर जिसको हम कहते हैं। तो तीन फ्लास्क लिया, मतलब सिमिलर टाइप ऑफ फ्लास्क लेंगे मैं। तो पहले वाले फ्लास्क में मैं क्या करूंगा, वाटर डालूंगा, वाटर के साथ carbon का पाउडर डालूंगा, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, carbon पाउडर आ जाएगा, पाउडर आ जाएगा। इसके बाद दूसरा वाला फिर से मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ऑयल प्लस उसके साथ carbon पाउडर ले लूंगा, ठीक है, यहाँ पर। और तीसरा वाला केरोसिन है, केरोसिन के साथ भी हम क्या करेंगे, फिर से carbon पाउडर हमें इसमें ऐड कर देंगे, ओके। अब हमें, हमसे क्वेश्चन ये पूछा है, हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, हमसे क्वेश्चन ना ये पूछा है कि ये बताओ कि ये डिसॉल्व कहाँ पे होगा, ये डिसॉल्व कहाँ पे होगा, कि ये को-, ये carbon पाउडर है ये पानी में डिसॉल्व होगा, ऑयल में डिसॉल्व होगा या केरोसिन में डिसॉल्व होगा। तो ये डिसॉल्व बेटा कहीं पर भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि carbon जो होता है वो पानी में डिसॉल्व नहीं हो सकता, ऑयल में और केरोसिन में डिसॉल्व नहीं हो सकता, तो वो carbon डिसॉल्व नहीं हो पाएगा। पहले सिंपल सा इसका आंसर ये है, ठीक है। तो क्यों नहीं हो रहा है यहाँ पर, एक तो इसको हम एक्सपेरिमेंट करके भी आप देख सकते हैं कि ऐसा क्यों नहीं होता, क्योंकि ये बेसिकली सॉल्युबल नहीं है, मतलब पानी में डिसॉल्व हो नहीं सकता, इसलिए वो हो नहीं रहा है, ठीक है। तो सॉल्युबिलिटी हम देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये जो एक्सपेरिमेंट किया गया है, तो हमको ये तीनों में करना है, अ, किसमें करना है, केरोसिन, ऑयल और वाटर में। तो तीनों में करने के बाद हमें पता चलेगा कि ये डिसॉल्व नहीं होता है। तो स्पेशली अब जब ये डिसॉल्व नहीं होता है तो इसको हम यहाँ पर छोड़ देंगे, ये इसका कंक्लूजन है। इसी तरीके से दो एक्सपेरिमेंट हमारे पास और आते हैं। अब ये जो दो एक्सपेरिमेंट है यहाँ पर हमें, अ, हमें बेसिकली पहला वाला जो है इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने Coal को, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने Coal को पकड़ के बर्नर से जला दिया। अब जैसे हम इसको जलाते हैं तो एक गैस रिलीज होती है। ये गैस कौन सी होगी, ये गैस होती है carbon डाइऑक्साइड गैस। अभी ये एक्सपेरिमेंट हमने किया था, आपको याद होगा, है ना, हमने बताया था carbon को जब रिएक्शन करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ तो बनती है carbon डाइऑक्साइड गैस, और साथ में क्या मिलेगा हमें, हीट मिलेगा, है ना, जिससे आसपास हमें थोड़ा गर्मी महसूस होती है, ठीक है। तो अब ये एक्सपेरिमेंट है। अब ये एक्सपेरिमेंट में अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको सवाल पूछे गए हैं चार। पहला, which विद क्वेश्चन है कि with which gas in the air does coal react on igniting. तो कौन सी गैस के साथ रिएक्ट करता है कोल? ऑक्सीजन के साथ। तो पहला आंसर क्या हो गया इसका? ऑक्सीजन। दूसरा क्वेश्चन है what is the what is the substance form, क्या सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है यहाँ पर? कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रही है और साथ में क्या मिल रहा है? थोड़ा सा हीट मिल रहा है। उसके बाद है कि what changes takes place in the litmus paper. तो लिटमस पेपर रिएक्ट कर रही है किसके साथ? लिटमस पेपर क्या है बेटा? लिटमस पेपर में हमारा, हमारे पास ऑलरेडी लिटमस, लिटमस पेपर है, कौन सा? मॉइस्ट ब्लू लिटमस पेपर है। और कार्बन डाइऑक्साइड गैस कैसी होती है? थोड़ी सी एसिडिक होती है। ये कैसी होती है? एसिडिक, ठीक है। अब एसिडिक होने की वजह से क्या होगा? ब्लू लिटमस पेपर किस में कन्वर्ट हो जाएगा? रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो दूसरा जो रिएक्शन यहाँ, दूसरा एक्सपेरिमेंट जो दिया है वो क्या है, हमारे पास है लाइम वाटर। तो आप देख सकते हैं ये हमने एक ट्यूब में क्या लिया, लाइम वाटर लिया है और हमने एक स्ट्रॉ डाल के उसमें हमको सिर्फ फूकना है, मतलब हमें हमारी जो एयर है, अंदर से आने वाली जो एयर है उसको हमारे, हमें क्या करना है, लाइम वाटर के अंदर से डालना है। तो हम क्या कर रहे हैं, ऐसे एक ट्यूब लिया, ट्यूब के अंदर हमने लाइम वाटर लिया, लाइम वाटर में हमने एक स्ट्रॉ डाला और स्ट्रॉ में हमें सिर्फ जोर से फूकना है। तो जब हम ऐसे जोर से फूकते हैं उसमें तो क्या होता है, ये जो वाटर है पहले कैसा था, ट्रांसपेरेंट, अब कैसा हो गया ये मिल्की वाइट, ठीक है, मिल्की वाइट ये बन चुका है अब मिल्की वाइट, ठीक है। पहले कैसा था ये, ट्रांसपेरेंट था बच्चा, ठीक है, ये था ट्रांसपेरेंट, आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट था। अब ट्रांसपेरेंट में जैसे हमने इसमें फूंक मारी तो क्या हो गया, ये मिल्की वाइट हो जाता है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारे अंदर से जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस थी वो गैस बेसिकली इसके अंदर गई और उसने जाके रिएक्शन किया इसके साथ, तो ये ट्रांसपेरेंट जो था ये क्या हो गया, बेसिकली मिल्की वाइट में हो गया। मैं ट्रांसपेरेंट यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, ट्रांसपेरेंट, ओके। तो ट्रांसपेरेंट था और अभी कैसा हो गया, ये मिल्की वाइट में कन्वर्ट हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें हमने कार्बन डाइऑक्साइड इस पे हमने यूज किया है, ओके। अब हम चलते हैं अपने वापस पुराने क्वेश्चन पर जो हम डिस्कस कर रहे थे, यहाँ पर सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड। तो अब आपको मैं ये बता रहा था कि अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड, सैचुरेटेड में फर्क क्या है। देखो सैचुरेटेड का मैंने एग्जांपल ऑलरेडी दिया आपको, सी एच फोर है ना, ये सी एच फोर। इसमें क्या होता है कि एक कार्बन ने चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना के रखा है जो मैक्सिमम वो बना सकता है। अब इसके आगे और बॉन्ड वो बनाएगा नहीं, तो ये हो गया सैचुरेशन में पहुंच गया। इसको हम सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन भी कह सकते हैं, इसको हम, हाँ, तो ये हमारा बना सी एच फोर, जिसको हम कहेंगे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। क्यों? क्योंकि ये मैक्सिमम बॉन्ड बना चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैक्सिमम बॉन्ड बन चुके हैं। लेकिन इसी के अलावा अगर मैं आपको और एक एग्जांपल दूं, ठीक है, एक एग्जांपल हम लोग लेते हैं जहां पे हम लोग बात करेंगे। अब देखो ये जो बॉन्ड है इसको भी हम हाइड्रोकार्बन कहेंगे। ऐसे और एक बॉन्ड है जिसमें होगा हमारे पास चार हाइड्रोजन और दो कार्बन, ये वाला, ठीक है। अब इसको देखो आप, यहां पर क्या है हमारे पास, चार हाइड्रोजन है और दो कार्बन है। अब मैं क्या करता हूं, ये दो कार्बन पहले यहां पे बना लिया, चार मेरे पास हाइड्रोजन है तो एक हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन, ये तीन हाइड्रोजन और यहाँ पर चार, मतलब दोनों में बराबर बराबर बांट दिया। अब यहाँ पे मैंने एक सिंगल बॉन्ड बना दिया, carbon का एक सिंगल बॉन्ड बन गया, carbon का एक बॉन्ड बन गया, carbon का एक बॉन्ड। यहाँ पे carbon ने अपने कितने बॉन्ड बना लिए, तीन। इस carbon ने कितने बनाए, वन टू और ये थ्री, ठीक है, तीन बॉन्ड बनाए। carbon कितने बॉन्ड बना सकता है बच्चा, carbon बना कितने सकता है, चार बॉन्ड बना सकता है। कितने बनाए उसने, तीन बनाए, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। यहाँ पर ये carbon carbon के पास सिंगल बॉन्ड है, ये यहाँ पर सिंगल, यहाँ पर सिंगल। लेकिन carbon बना कितना सकता है, carbon ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है, डबल भी बना सकता है। तो carbon अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड बना लेगा कुछ इस तरीके से, तो आप देखो carbon के पास कितने बॉन्ड हो गए, यहाँ पर ये दो और ये दो, कितने हो गए, चार। इस केस में carbon के बॉन्ड कितने बने, carbon के बॉन्ड दो बॉन्ड बने, डबल बॉन्ड बने। डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड जहां पर होगा उसको बोलेंगे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा सी टू एच फोर, जिसको हम क्या कहेंगे, ये हमारा हो जाएगा अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है। इसको अनसैचुरेटेड कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि ये बॉन्ड हटा के हम कहीं और भी लगा सकते हैं। इसके साथ अगर मान लीजिए इसको हम अनसैचुरेटेड क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये सैचुरेशन को नहीं पहुंचा है। क्यों नहीं पहुंचा है, क्योंकि मैं इस वाले बॉन्ड को हटाकर मैं इसको कहीं और लगाकर बॉन्ड बना सकता हूं। मुझे carbon carbon के साथ ही बॉन्ड बनाना ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है ना, तो मैं इसको हटा के बना सकता हूँ। लेकिन अभी मेरे पास कुछ और है नहीं, तो मैंने carbon के साथ ही बॉन्ड बना दिया, क्योंकि carbon डबल बॉन्ड भी बना सकता है, ट्रिपल भी बना सकता है, तो मैंने डबल बॉन्ड बना के अपना काम पूरा कर लिया। तो इसको बोलेंगे अनसैचुरेटेड। ऐसी जब ट्रिपल होगा तो ट्रिपल में भी क्या कहेंगे, उसको भी अनसैचुरेटेड। डबल और ट्रिपल बॉन्ड जहां पर carbon carbon के बीच में होंगे वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के एग्जाम्पल है। और जहां carbon के पास सिर्फ सिंगल बॉन्ड होंगे, है ना, तो उसे हम कहेंगे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे बेटा चैप्टर हो जाता है खत्म। ये हमने सारा डिस्कशन किया। एक बार रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से कि क्या हमने क्या क्या पढ़ा। तो आज हमने देखा फ्लोरीन क्या होता है। फ्लोरीन का जो स्ट्रक्चर होता है वो इस तरह से कुछ दिखता है, ठीक है, जिसको हम लोग जियोडेसिक भी बोलते हैं। उसके बाद हमने देखा कि फ्लोरीन के कुछ, अ, फ्लोरीन के कुछ प्रॉपर्टीज और उसके यूजेस हमने देखे। उसके बाद हमने देखा था कि कोल, Charcoal, Coke जो है amorphous form Of carbon होते हैं, तो उसके हमने एग्जाम्पल देखे। और कोल के कुछ टाइप्स दिखे, तो कोल के टाइप होते हैं चार, जिसमें हमने पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट देखा और किस तरह से वो डेवलप हो रहे हैं, उसके उनमें carbon परसेंटेज कितना, ये हमने देखा। उसका रिएक्शन हमने यहाँ पर चेक किया। उसके बाद Charcoal के बारे में हमने पढ़ा कि Charcoal एनिमल्स और प्लांट से मिलते हैं। अगर एनिमल से मिला तो वो कहाँ से मिलेंगे, एनिमल्स के हॉर्न्स और उनके बोन से। और प्लांट से अगर मिलता है तो वो कैसे मिलेंगे, by combustion of wood in the insufficient supply of air. तो हमें लकड़ी जलाना पड़ेगा इनसफिशिएंट सप्लाई ऑफ एयर में, तब हमें प्लांट से मिल जाएगा Charcoal. और Charcoal के यूजेस कहाँ कहाँ पे है, सॉरी कोल के यहाँ पर यूज है, Charcoal और कोल बेसिकली वही है, तो इसको यूजेस कहाँ कहाँ पर है, तो आपने यूजेस यहाँ पर देख लिए। उसके बाद हमने कोल, Coke की बात की। Coke कहाँ से मिलता है, बेसिकली रिफाइंड फॉर्म है ये कोल का, तो कोल से, कोल में से हमने कोल गैस निकाल देती है तो वहां से बन जाता है Coke. और Coke के कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर हमने चेक किए थे। उसके बाद हमने यहाँ पर हाइड्रोकार्बन्स को देखा कि जो जिसमें हाइड्रोजन और carbon दोनों होते हैं, ऐसे कंपाउंड्स को हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं।
और हाइड्रोकार्बन्स के देखो किससे हाइड्रोकार्बन के अंदर होते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। तो कोवेलेंट बॉन्ड किस तरह से होते हैं, सिंगल वाले, डबल वाले और ट्रिपल वाले। तो यहाँ पे क्योंकि उसका एक एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर अगर आपने देखे तो हमने कुछ प्रॉपर्टी देखी थी कोवेलेंट बॉन्ड की और सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को देखा। तो सैचुरेटेड कौन से होते हैं, जो सिंगल बॉन्ड वाले होते हैं वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, डबल और ट्रिपल वाले कहलाएंगे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, और ये उसके कुछ एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो पहला वाला सैचुरेटेड है और दूसरा वाला अनसैचुरेटेड है। फिर ये हमने देखा था सॉल्युबिलिटी ऑफ carbon, जो एक्सपेरिमेंट हमारे बुक में दिया गया है, और ये दो एक्सपेरिमेंट जिसको मैंने एक्सप्लेन किया आपको। तो यहाँ पर हमारा ये carbon का जो चैप्टर है ये खत्म नहीं हुआ है, अभी हमारा दूसरा पार्ट खत्म हुआ है, तीसरा इसके बाद आएगा। तो होपफुली आपको अभी तक जो डिस्कस किया वो समझ में आया होगा, ठीक है। तो कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और कैसा लगा आपको भी आप मुझे बता सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट लेक्चर में, बाय।